जब हम प्रेगनेंसी प्लान करते हैं तो एक इशू जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है एक कपल के अंदर, वो है शारीरिक संबंध रखने में असमर्थता। यानी एक कपल चाह रहे हैं प्रेगनेंसी रखना, लेकिन वो रिलेशनशिप नहीं रख पा रहे हैं। इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि ऐसा क्यों होता है और क्या किया जा सकता है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने में। Thank you. नमस्ते, मैं हूं DrMukeshGupta, स्त्री रोग विशेषज्ञ, Lenest मलाड मुंबई से। जब आप प्रेगनेंसी प्लान करते हैं तो सबसे पहला महत्वपूर्ण चीज़ ये होता है कि पुरुष बीज और स्त्री बीज दोनों का मिलन होना। और यदि ये मिलन होना है तो उसके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ होती है दोनों का आपसी शारीरिक संबंध रहना। कई बार हमारे पास पेशेंट्स आते हैं जो ये प्रॉब्लम लेके आते हैं कि बाकी सब तो ठीक है डॉक्टर, हम प्लान कर लेंगे, लेकिन हमारा शारीरिक संबंध ही नहीं हो पा रहा है और उस वजह से कैसे प्रेगनेंसी रह सकती है। सो, यदि आप समझना चाहें कि ऐसा क्यों होता है और हम इसको कैसे सॉल्व करें तो हमारा वीडियो देखते रहिए। नंबर वन, हमें पहले ये समझो कि ये प्रॉब्लम है भी या नहीं। देखिए, कम से कम तीस से चालीस प्रतिशत कपल्स जो प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रहे हैं और नहीं हो पाता है, उनमें कहीं ना कहीं किसी ना किसी प्रकार के इश्यूज़ होते हैं। और जहाँ पर कभी-कभी मेल में प्रॉब्लम इश्यूज़ होते हैं, कभी-कभी फीमेल में प्रॉब्लम इश्यूज़ होते हैं और कई बार तो दोनों में इश्यूज़ आते हैं। ये प्रॉब्लम्स क्या होती हैं? यदि हम मेल की तरफ सोचें तो पहली बात ये होती है कि शारीरिक संबंध रखने के फेजेस जो हैं, अगर हम समझे फर्स्ट फेज़ है उत्तेजना, मतलब उन्हें उत्तेजना ही नहीं होती है, यानी ErctileDysfunction होता है या कड़क ही नहीं हो पाता है। सेकंड चीज़ होती है कि हाँ, उत्तेजना तो है, लेकिन एक्चुअल शारीरिक संबंध रखने के पहले ही पानी निकल जाता है, जिसे हम कहते हैं PrematureEjaculation. तीसरी इशू ये होती है कि हाँ, हमारी इच्छा होती है, सब कुछ होता है, लेकिन जो इरेक्शन जिस लेवल का चाहिए वो नहीं हो पाता और तुरंत ढीलापन आ जाता है और उस वजह से संबंध रख ही नहीं पाते। चौथी एक इशू आती है दिमाग में कि अगर हम ट्राई कर रहे हैं, संबंध तो रख रहे हैं, लेकिन फिर भी संबंध रखने के बावजूद इजैकुलेशन नहीं हो पा रहा है, स्पर्म बाहर नहीं निकल पा रहा है। That's another big problem. Lastly, एक इशू जो पुरुषों में सबसे ज़्यादा तकलीफ देता है वो है परफॉर्मेंस एंजाइटी। यानी कि ऐसे तो हमें कोई दिक्कत नहीं आता, लेकिन फिर भी जब हम एक्चुअल शारीरिक संबंध रखते हैं तो अगर हम ये सोच के करेंगे कि फर्टाइल पीरियड में हमें संबंध रखना है तो तो हमसे नहीं हो पाता, लेकिन अगर हम प्लान करें नहीं कर रहे हैं और ऐसे ही हम कर रहे हैं तो हमें कोई दिक्कत नहीं आती है। इसे कहते हैं परफॉर्मेंस एंजाइटी। तो ये कई फैक्टर्स होते हैं जो पुरुष को एक्चुअल शारीरिक संबंध रखने और इसके तत्पश्चात प्रेगनेंसी रहने में कभी कभी डिफ़िकल्टी की तरफ ले जाता है और इसे सॉल्व किया जा सकता है। सॉल्यूशंस के बारे में मैं दोबारा थोड़ी देर बाद में आऊँगा, लेकिन अब हम समझते हैं कि स्त्रियों में क्या प्रॉब्लम आ सकती है। स्त्रियों में अगेन कई बार ऐसा होता है कि उनके मन में वहम या फोबिया होता है कि बहुत दर्द होगा या बहुत तकलीफ होगी, और ये बचपन से उनके दिमाग में कूट कूट के भरा हुआ होता है और उस वजह से ये पास्ट बैगेज की वजह से उन्हें पेनिट्रेशन फोबिया हो जाता है, जिसकी वजह से वो सपोर्ट और एक्सेप्ट नहीं कर पाती है act. Second thing is vaginismus, कि जब संबंध रखने की कोशिश की जाती है तो बहुत ज़्यादा दर्द की फियर या दर्द भी होता है, एक्चुअल दर्द भी हो सकता है जब वो अपने योनि को एक्चुअली कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं और उसकी वजह से और ज़्यादा पेन होता है और संबंध रखने में कठिनाई होती है या नहीं रख पाते हैं। तीसरा होता है डिस्पेरूनिया। कई बार कई कारण होते हैं, चाहे वो एनाटॉमिकल हो, चाहे वो इन्फेक्शन रिलेटेड हो, कि उन्हें शारीरिक संबंध रखते वक्त दर्द होता है और ये दर्द की वजह से वो संबंध रख नहीं पाते या रखना नहीं चाहते। Last but not the least is there is one major issue is कि अगर आपकी पर्सनल मेंटली अगर आप इस चीज़ के लिए तैयार नहीं हैं, इस चीज़ के लिए प्रिपेयर्ड नहीं हैं, तो आप इसको एक्सेप्ट नहीं कर पाते और कॉपरेशन नहीं हो पाता और उस वजह से शारीरिक संबंध नहीं रह पाता। तो ये इस प्रकार के और भी कई फैक्टर्स हैं जो साइकोलॉजिकली हमें डिफेक्ट कर सकते हैं और हमें, जैसे कि अगर पुरुष और स्त्री को एनाटॉमी समझ में ही नहीं आती एक दूसरे की तो वो नहीं कर पाते, उनके आपसी संबंध व्यवहार एक दूसरे से इतने अच्छे नहीं हैं कि वो लोग एक्चुअली संबंध रखने में एक दूसरे को कॉपरेट कर पाते हैं। तो ये सारे जो फैक्टर्स हैं इन्हें सॉल्व करना होता है। अगर हम सॉल्यूशंस की तरफ चलें तो क्या ऐसे फैक्टर्स हैं जो हम ये चीज़ करते हैं। तो जब ऐसे कपल हमारे पास आते हैं तो हम प्राइमरीली इंडिविजुअलाइज करते हैं कि कौन से कपल को क्या इश्यूज हैं और उसके हिसाब से हम ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल सेट करते हैं। और जब हम ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल सेट करते हैं तो सबसे सबसे ऊपर और सबसे इंपॉर्टेंट है साइकोलॉजिकल काउंसलिंग। यदि आप दूर रहते हैं, हमारे पास नहीं पहुंच सकते हैं, तो ऐसा कोई काउंसलर ढूंढें जो शारीरिक संबंध के बारे में भी समझते हैं, सेक्सोलॉजी के बारे में भी, फर्टिलिटी के बारे में भी समझते हैं और इंसान की पर्सनैलिटी इश्यूज़ को और रिलेशनशिप इश्यूज़ को मैनेज करने में आपकी मदद कर सके। ऐसे व्यक्ति जो होते हैं वो आपको इस काउंसलिंग में सबसे ज़्यादा मदद कर सकेंगे। After the counselling the second important thing is narrative explanation, यानी कि आपको और आपके पार्टनर को एक्सप्लेन करना होगा कि एनाटॉमी फिजियोलॉजी किस प्रकार से होती है, क्या होता है और उसको कैसे हैंडल करना है step by step. Third important thing आती है जो हमारे दिमाग में ये चीज़ को सॉल्व करने के लिए, वो ये है कि एक दूसरे को एक्चुअली एनाटॉमी के बारे में समझा के उसको पर्सनलाइज तरीके से अंडरस्टैंड करना कि क्या किस जगह पे वो लोग गलत जा रहे हैं। फोर्थ चीज़ है मेडिसिन्स। मेडिसिन्स कई प्रकार की दवाइयाँ आती हैं जो अपनी उत्तेजना को बढ़ाने में मदद कर सकती है। कुछ दवाइयाँ आती हैं जो पुरुष इरेक्शन को, ढीलापन को सॉल्व करने में मदद आती है, या कुछ दवाइयाँ आती हैं जो रिलेशनशिप को प्रोलॉन्ग करने में, जिसे हम कहते हैं PrematureEjaculation को हेल्प करने के लिए दवाइयाँ आती है। ऐसे कई प्रकार की दवाई आती हैं जो हम मदद के लिए यूज़ कर सकते हैं। बट याद रखें ये जो दवाइयाँ हैं वो प्राइमरी स्टेप नहीं है, प्राइमरी स्टेप है काउंसलिंग। और लास्टली कुछ सर्जिकल प्रोसीजर्स होते हैं जो कभी कभी करने पड़ जाते हैं। पुरुषों में कभी फिमोसिस होता है, पुरुष लिंग के आगे की चमड़ी यदि पीछे आसानी से नहीं जा रही है तो उस परिस्थिति में हमें एक्चुअली ऑपरेशन करके उसे रिलीज़ करना पड़ सकता है। स्त्रियों में कभी कभी रिजिड इम्परफोरेट हाइमन होता है जो बहुत डिफिकल्ट होता है पेनिट्रेट करना पुरुष को, तब उसको हो सकता है हाइमेनोटॉमी नाम की हम सर्जरी कहते हैं, उसको हम उस प्रकार से प्लान करके रिलीज़ कर सकते हैं। वजाइनल डायलेटेशन एक टेक्निक है जो काफ़ी पॉपुलरली यूज़ होती है। इससे साइकोलॉजिकली आपको लगता है कि हाँ इनफ स्पेस है, अब हम संबंध रख सकते हैं, उसमें काफ़ी मदद होती है। लेकिन याद रखें ये सर्जिकल प्रोसेस अपने आप में सोल्यूशन नहीं है। ये सोल्यूशन कब काम आएगा? जब हम इसे कंबाइन करेंगे आपके काउंसलिंग और साइकोलॉजिकल असेसमेंट से और आपको मदद करेंगे इस फोबिया और बिहेवियर से बाहर निकलने के लिए। आखिर में मैं यही कहूँगा कि कई बार ये दोनों प्रॉब्लम साथ में होते हैं पुरुष में, एक तरफ होता है परफॉर्मेंस एंजाइटी और एक तरफ होता है पेनिट्रेशन फोबिया। अब ये दोनों अगर एक साथ होते हैं तो काफ़ी कठिनाई होती है इसको रिजॉल्व करने पे, बट ये इम्पॉसिबल नहीं है, ये सॉल्व किया जा सकता है। कभी कभी कपल कहते हैं कि नहीं हमसे तो संबंध नहीं होगा, आप आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन ही कर दीजिए। वेल, वो भी एक ऑप्शन है जिससे प्रेगनेंसी तो रह सकती है यदि आप चाहते ही नहीं है संबंध रखना तो भी। लेकिन ये सारी चीज़ें किस पेशेंट्स में कब करनी है, कैसे करनी है, ये इंडिविजुअलाइज असेसमेंट के बाद में होता है। यदि आपको इस बारे में कोई भी शंका या सवाल है, अगर आप हमसे काउंसलिंग करना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे email address lenest dot india at Gmail dot com पर संपर्क करें, हम आपसे टच में आ जाएंगे। Thank you very much and all the very best.